So now Infibeam Avenue limited. अब देखिए ये बाईस रुपए पंद्रह पैसे का स्टॉक। लोग काफी कुछ यहाँ पर कहते हैं कि पेनी स्टॉक के बारे में देखिए, या फिर कुछ ऐसे प्राइसिंग हो जो कि सौ रुपए के बिलो हो या फिर पचास रुपए के बिलो हो। तो यहाँ पर एक ऐसी कंपनी हमें जो मिलती है वो है बाईस रुपए में। और यहाँ पर इसके अगर फंडामेंटल समझ लिए, लेकिन उससे पहले आपको इसका बिजनेस समझना होगा, तब जाकर ये आज का बिजनेस नहीं है, ये अगर इंडिया की ग्रोथ स्टोरी पे बिलीव है तो फिर ये बिजनेस को आपको समझने में आसानी होगी और कहां तक ग्रो कर सकता है ये आप बखूबी समझ सकते हैं। तो अभी हम देखते हैं कि ये बाईस रुपए पंद्रह पैसे का स्टॉक जिसके अच्छे खासे क्लाइंट्स हैं वो क्या करता है और उसके फंडामेंटल कैसे हैं। तो अभी बिजनेस को समझने से पहले, पहले हम देखते हैं इसका वन ईयर कैंडलस्टिक चार्ट। और यहाँ पर 2016 में ये लिस्टेड है। अगर आप एनएसई के हिसाब से देखें, बीएसई में अगर लिस्टेड हो तो वो एक अलग बात है, बट एनएसई के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो ये ऑलमोस्ट यहाँ पर है, क्योंकि एक बार स्प्लिट हो चुका है, स्प्लिट या बोनस हो चुका है, तो ये एडजस्टेड प्राइसेस हैं जो कि आपको देखने को मिल रहा है। कभी ये स्टॉक 230, 230, 240 के आसपास भी वर्क करता था, लेकिन वहां से टूटा और उसके बाद अभी स्प्लिट हो चुका है, तो वो यहां पर हमें देखने को मिल रहा है। बट यहां पर कुछ ऐसी कोई खराबी नहीं है कंपनी के अंदर, वो आपको आगे पता चल जाएगी। बट यहां पर अगर आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट दस रुपए पर इसकी शुरुआत हुई थी, दस रुपए के आसपास इसकी शुरुआत हुई थी और ये स्टॉक ने हाई लगाया था फिफ्टी रुपीज के आसपास का। अगर आप देखें तो ये ऑलमोस्ट 2018 के आसपास का हाई है और उसके बाद अगर आप देखेंगे तो उसका लो जो है ना ऐसे कंपनी का वो लगा है ऑलमोस्ट सात या छह रुपए के आसपास, छह से सात रुपए के आसपास का लोएस्ट लेवल है इस कंपनी का। और यहाँ पर अभी जो वर्क कर रहा है वो इस वक्त जो प्राइसिंग है वो आपका यहाँ पर है 2021 का जो प्राइस है और 2022 का जो प्राइस है उससे भी नीचे का है, यानी कि चौबीस रुपए जो है वो ऑलमोस्ट यहाँ पर 2022 का हाई है और दो हज़ार, सॉरी, 2021 का जो है वो ऑलमोस्ट अट्ठाईस से उनतीस रुपए का हाई है। इस स्टॉक के अंदर अट्ठाईस से उनतीस रुपए का ये 2021 का हाई है। तो अभी इन लेवल से नीचे वर्क कर रहा है, लेकिन अगर आप देखिएगा कि असली तेजी जो इसके अंदर शुरुआत होगी वो यहाँ पर तब होगी जब ये 2021 का जो लेवल है, 2021 का लेवल उनतीस रुपए के आसपास का ये लेवल जब ये स्टॉक क्रॉस करेगा, उसके बाद इसकी जो एक अच्छा खासा जो एक रेंज ओपन होगी वो कहीं ना कहीं पचास रुपए तक की यहाँ पर ओपन होती हुई नजर आएगी। तब तक का इंतजार आपको करना पड़ेगा इस स्टॉक का उनतीस रुपए निकलने का। उनतीस रुपए जैसे ही निकलेगा कहीं ना कहीं इसके अंदर दमखम बढ़ेगा और आप देखेंगे कि ये जो ऑलमोस्ट 2018 के जो लेवल्स हैं वो कहीं ना कहीं आपके आते हुए नजर आएंगे। अब एक दिन में नहीं आएगा, एक महीने में नहीं आएगा, लेकिन जो एक ओपन स्काई जो है ना वो यहाँ पर ओपन हो जाएगा इसके लिए। तो इन्फीबीम करती क्या है, देखिए पहली कंपनी है इंडिया के अंदर जो कि स्टॉक मार्केट में लिस्ट हुई थी, फिनटेक कंपनी आप कह सकते हैं इसको, फिनटेक के यहाँ पर कैटेगरी में आती है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इंडिया का पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी है, सॉफ्टवेयर भी बनाती है, सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस यहाँ पर वर्क करते हैं, फिनटेक कंपनी है जो कि यहाँ पर प्रोवाइड करवाती है digital payment services, e commerce platform services, digital lending, data cloud storage और ओमनी चैनल एंटरप्राइज सॉफ्टवेयर। जी हाँ, अगर आप इनकी साइट पर जाकर देखेंगे तो एंटरप्राइज सॉफ्टवेयर्स जो है ना वो इन, इनके बने हुए हैं जो कि ये ग्लोबली यहाँ पर जो है ना करते हैं और ग्लोबली इनकी अच्छी खासी छाप है। मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से यहाँ पर JP Morgan के साथ भी इनका पार्टनरशिप है। ये बहुत बड़ी बात है, दुनिया में सबसे बड़ा अगर, अगर बैंक की बात करें तो कहीं ना JP Morgan आते हैं यूएस से। और JP Morgan के बारे में किन, किस, किस पर्सन ने यहाँ पर जो है ना वो सुना नहीं होगा, हर कोई जानता है, हर बच्चा बच्चा उनका नाम जानता है। और कोई बहुत लंबा टाइम यहाँ पर नहीं हुआ है इन्फीबीम के स्टार्ट हुए, 2007 में ये कंपनी स्टार्ट हुई, इंटरनेट और फिनटेक के इंडस्ट्री में काम करती है। 16 साल हुए हैं, 16 साल में इनकी ग्रोथ जो है ना वो रुकी नहीं है, लगातार बढ़ी है। स्टॉक पर बहुत बड़े इम्पैक्ट्स आए हैं और कभी-कभार वैल्यूएशन को लेकर भी कुछ बातें हुई हैं, लेकिन फिर भी इनकी जो ग्रोथ है वो लगातार यहाँ पर चलती रही है और अभी भी क्वार्टर दर क्वार्टर अगर आप देखोगे तो चलती रही है। और अभी रिसेंटली अगर आप देखें तो जियो प्लेटफॉर्म के साथ यहाँ पर खबर आई थी, इनके ई कॉमर्स के लिए पेमेंट सर्विस सॉफ्टवेयर जो है ना वो नीड थे और यहाँ पर जियो प्लेटफॉर्म्स को इन्होंने प्रोवाइड करवाया, यानी सर्विस देते हैं, लाइसेंस डील हुई थी, एग्रीमेंट हुआ था 2020 में JP Morgan Chase bank, that's why I am saying ये ना आगे के लिए है। और JP Morgan चेस बैंक का अगर आप देखेंगे तो इनका नोटेबल वर्क्स आप देख लीजिएगा। इवन आप यहाँ पर देखिए कि ये कितने बड़ी बैंक आती है ग्लोबली, ये भी अगर आप चेक करेंगे तो आपको समझ में आएगा। उनके साथ यहाँ पर जो है एग्रीमेंट साइन किया था, पार्टनरशिप करी थी यहाँ पर बैंक डोवर SAOG, ये यहाँ पर ना आपका बैंक है जिनके साथ यहाँ पर ऑनलाइन पेमेंट्स के लिए यहाँ पर पार्टनरशिप करी है। बैंक मुस्काट, यहाँ पर ये ओमान, सल्तनत ऑफ ओमान, ये यहाँ पर ना फाइनेंशियल सर्विस प्रोवाइडर बने, पार्टनरशिप करी। रियाद बैंक, इनके साथ भी डिजिटल पेमेंट सर्विसेज के लिए पार्टनरशिप करी है। सो that यही तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है। अभी आपका रिसेंटली जियो के साथ था, उससे पहले आपका 2020 में ही JP Morgan चेस बैंक के साथ हुआ था, जिस पर बहुत सारे लोग जानते नहीं होंगे, तो इसको ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कुल मिलाकर यहाँ पर हमने ये समझ लिया कि पार्टनरशिप जो है ना वो बहुत ही दिग्गजों के साथ यहाँ पर कर बैठे हैं ये, और उनके साथ एग्रीमेंट भी है। ठीक है, हमें ये बात समझ में आ गई, हमने बिजनेस को समझ लिया कि पूरी तरीके से फिनटेक के सर्विसेज जो है ना वो ये प्रोवाइड करवाते हैं, सॉफ्टवेयर्स भी बनाते हैं, एंटरप्राइजेस सॉफ्टवेयर्स भी यहाँ पर जो है ना प्रोवाइड करवाते हैं। तो ये सारा काम है इनका और ये सारे आपके पार्टनर्स रहे। अब बात करते हैं फंडामेंटल और फाइनेंस की और अपनी बात को पूरा करते हैं। तो अभी यहाँ पर जो मार्केट कैप है कोई बहुत बड़ा मार्केट कैप नहीं है, six thousand one 740 करोड़ का मार्केट कैप है। अगर आप फिनटेक के अंदर देखोगे तो आपको ये मार्केट कैप ना बहुत छोटा नजर आएगा। फिनटेक के अंदर कौन कौन सी आ रही है, जैसे कि आपका पेटीएम आता है, जैसे कि आपका पॉलिसी बाजार आता है, पीबी फिनटेक और बाकी वगैरह अगर एक दो और लिस्टेड है तो वो यहाँ पर आते हैं और ये फिर यहाँ पर आ जाती है, यानी कि infibeam avenue. और उनके लिहाज से यहाँ पर मार्केट कैप काफी छोटा है, मैं आपको दिखाऊंगा। इस, इसके साथ साथ पी रेशियो में काफी छोटा स्टॉक है अगर आप देखें इसके कॉम्पिटिटर्स के कंपैरिजन। तो अभी मार्केट कैप के लिहाज से ये बहुत ही छोटा स्टॉक है। अगर आप बात करें पेटीएम की तो 58,331 करोड़ का मार्केट कैप है, पीबी फिनटेक का 34,457 करोड़ का मार्केट कैप है और इन्फीबीम का यहाँ पर आ जाता है 6,140.21 करोड़ का मार्केट कैप। इसके हिसाब से तो पेटीएम और पीबी फिनटेक के कंपैरिजन काफी छोटा है, बिल्कुल है, लेकिन ये एक प्रोडक्ट बेस्ड कंपनियां भी हैं, यानी कि पेटीएम और पीबी फिनटेक ये रिटेल में इनका प्रोडक्ट चलता है, इसी, इसीलिए कहीं ना कहीं इनकी वैल्यूएशन ज़्यादा है। ये कौन है? ये एक तरीके से सर्विस प्रोवाइडर है। जैसे कि आपने एक नया ऐप लॉन्च किया तो आप सर्विसेज मांगे कि भैया डिजिटल पेमेंट के लिए मुझे पेमेंट गेटवे की नीड है या फिर इसकी नीड है या उसकी नीड है, तो आप किस कंपनी से बात करें? आप इन्फीबीम जैसी कंपनियों से बात करेंगे ताकि वो सॉल्यूशंस प्रोवाइड करवाएं आपको। सो दैट्स वाई यहाँ पर ये एक तरीके से आईटी कंपनी भी है इन्फीबीम, ये आप समझिए आईटी फिनटेक आप कह सकते हैं। सबसे अच्छी बात यह है कि भैया बाईस रुपए पर है, लेकिन आपको मिल क्या रहा है? डेट फ्री कंपनी। ये देखिए 2023 मार्च के हिसाब से कोई कर्ज नहीं है, इवन पेटीएम और पीबी फिनटेक के ऊपर भी नहीं है, तो इन्फीबीम के ऊपर कोई कर्ज नहीं है। ये सबसे बढ़िया सबसे अच्छी बात यही है कि इन्फीबीम के ऊपर कर्ज नहीं, यानी कर्ज का मतलब आपका कोई प्रॉफिट होता है तो उसमें से कोई बटावा नहीं है कि आपका भैया आपको लोन चुकाना है या फिर इसकी पेमेंट करनी है, कुछ नहीं। सबसे बढ़िया है सालाना जो सेल्स है ये आपके 2023 मार्च के हिसाब से ये ईयरली सेल्स है। तो आप देखिए पेटीएम का तो डिफरेंट ही है, पेटीएम का वर्क भी डिफरेंट है, उनका तो लोन लेंडिंग का भी काम है, बाकी वगैरह वगैरह काम है। तो 7,985 करोड़ का है। पीबी फिनटेक 2000 है, 557 करोड़ का है। इन्फीबीम अगर आप देखें तो 1962.34 करोड़ का यहाँ पर जो है वो आपका यहाँ पर रेवेन्यू बनता है 2023 मार्च के हिसाब से। लेकिन एक लौती कंपनी अगर आप कहें तो इन तीनों में से एक ही है पीबी फिनटेक, 136.27 करोड़ का प्रॉफिट है 2023 मार्च के हिसाब से। हालांकि जैगल जो अभी लॉन्च हुआ है, जैगल भी यहाँ पर प्रॉफिटेबल है 22.90 करोड़, बस बट उसका जो बिजनेस है वो थोड़ा सा डिफरेंट है, वो थोड़ा सा डिफरेंट है। तो यहाँ पर आप देखिए प्राइस टू बुक वैल्यू ये सारी कंपनियों का है। इन्फीबीम जो चल रहा है वो अपने बुक वैल्यू से 1.86 टाइम ऊपर वो कर रहा है, जबकि आपके फिनटेक के अंदर ना आपका पेटीएम, आपका पीबी फिनटेक ये आपके सामने है 4.47 टाइम ऊपर वर्क कर रहे हैं अपने बुक वैल्यू से, 6.10 टाइम ऊपर वर्क कर रहा है पीबी फिनटेक। सो दैट ये अब आपके सामने पूरा का पूरा छोटा सा एक एनालिसिस है जो कि आपको समझना है। कुल मिलाकर हमें ये बात समझ में आई कि कर्ज मुक्त है कंपनी, ये एक अच्छी बात है। सबसे बड़ा पॉइंट हमारे लिए ये है, बिजनेस ग्रोइंग है, बिजनेस को ग्रो अगर आप मार्जिनल देखेंगे, आपके सामने मार्जिन भी दिखा रहा हूं और सेल्स भी है ये आपके सामने। तो ये आपका सितंबर जो अभी क्या रिसेंटली नंबर्स आए क्यू टू के 790 करोड़ का सेल्स यहाँ पर निकल कर आया है। अगर आप क्वार्टर दर क्वार्टर देखेंगे तो seven hundred forty two point, seven hundred forty two crore से बढ़कर 790 करोड़ निकल के आया। लेकिन अगर आप ईयर ऑन ईयर सेल्स देखेंगे, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो ईयर ऑन ईयर सेल्स पर ही तो ध्यान देंगे, क्वार्टर दर क्वार्टर तब दिया जाता है जब यहाँ पर लगता है कि कंपनी के अंदर कुछ प्रॉब्लम चल रही है काफ़ी क्वार्टर से, तो हमें क्वार्टर दर क्वार्टर देखना चाहिए। लेकिन जब ग्रोइंग कंपनी है तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर हम देखते हैं। हर ग्रोथ में अगर आप देखेंगे, हर क्वार्टर में अगर आप ग्रोथ देखें ईयर ऑन ईयर बेसिस 77%, 77%, अभी एक है दिसंबर में बस 4% रह गया था, लेकिन अगर आप देखेंगे तो हर क्वार्टर में देखिए ईयर ऑन ईयर ग्रोथ आपके सामने 93%, 84, 74, 53% इस तरीके से ग्रोइंग हो रहा है। और आप देखें सितंबर पिछले साल यही आपकी जो नेट सेल आपका जो है ना इस वक्त दिखाई दे 790 करोड़, वही आपको पिछले साल के इसी क्वार्टर में 477 करोड़ की नेट सेल थी। तो लगातार कंपनी ग्रोइंग है। यही एक बात समझनी है कि ग्रोइंग कंपनी अपने को चाहिए, भले स्टॉक ना बढ़े, भले कुछ टाइम तक पॉज रहे, हमारे खरीदते कोई स्टॉक बढ़ नहीं जाएगा, सिंपल सी बात है, वो इक्का दुक्का बार होता है। लेकिन हमें चाहिए एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट जो हमारा एक ग्रोथ लेकर आए, एक बड़ा ग्रो यहाँ पर हमें देखने को मिले, कंपनी भी बढ़े, कंपनी का नाम भी बढ़े और हमारा भी पैसा बढ़ता जाए। तो वो ऐसी कंपनियों पर देखने को मिलता है। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आगे भी लगातार ऐसे चलता रहेगा, लेकिन जो बिजनेस है वो वाकई में बहुत अच्छा है। और जो क्लाइंट्स हैं इनके, वो तो भैया JP Morgan के जब नाम आ जाता है, जब उनके ऐसा कोई पार्टनर है जिसके साथ एग्रीमेंट ऐसा कर रखा हो तो, तो और कहने ही क्या। तो अगर JP Morgan के साथ है तो फिर और के साथ भी होंगे, सिंपल सी बात है। हालांकि सबसे बेस्ट क्वार्टर आपका सितंबर क्यू टू आपका यहाँ पर देखने को मिला, 70 करोड़ का यहाँ पर प्रॉफिट करके दिखाया इस कंपनी ने इस क्वार्टर में। बट यहाँ पर हुआ क्या है कि आपका यहाँ पर क्वार्टर दर क्वार्टर जो अगर आप देखें मार्जिनल थोड़ा सा यहाँ पर प्रॉब्लम, जैसे ही मार्जिन स्टेबल नहीं है, सात सात आठ आठ परसेंट ग्यारह परसेंट इस तरीके से मार्जिन है। हालांकि क्यू टू में जो है ना वो बहुत ही बेहतरीन नाइन परसेंट का मार्जिन यहाँ पर दोबारा क्लॉक किया है और दो क्वार्टर से वो मार्जिन जो है वो स्टेबल थे, सेवन सेवन परसेंट पर रुके हुए थे, नाइन परसेंट निकल के आए। यानी कि अब प्रॉफिट तो यहाँ पर इंक्रीज हो रहा है, ये तो है, लेकिन अपने को अगर वैल्यूएशन इंक्रीज करना है तो प्रॉफिट ही इंक्रीज होना चाहिए। और ये पहला क्वार्टर है आपका सितंबर वाला जिसमें प्रॉफिट एक अच्छा खासा निकल के आया है। पिछले आपके सामने सारे क्वार्टर्स हैं 2021 मार्च से हैं आपके सामने है, और आप देख लीजिए कि लगातार एक इनलाइन प्रॉफिटेबिलिटी थी इसकी 49, 48, 47। इस बार इस पहला क्वार्टर है ये 70 करोड़, तो इसको वॉच लिस्ट में लगा लीजिए, इसको आप नजर रखिए, वॉच करिए इस पर। एंड लास्ट, अब यहाँ पर पूरा एनालिसिस हम कर चुके हैं, कर्ज देख चुके हैं, फंडामेंटल देख चुके हैं, फाइनेंशियल देख चुके हैं, सारी चीज़ें समझ में आ रही हैं। तो कुल मिलाकर बात यहीं पर आ रही है कि भाई बाईस रुपए का ये स्टॉक हर आंकड़ों के हिसाब से परफेक्ट बैठ रहा है। ये इन्वेस्टमेंट के लिए है, ये इन्वेस्टमेंट करके रखिए और बस, सिंपल सी बात है। आप ये डिमांड मत करिए कि स्टॉक अभी हाल फिलहाल में जैसे आपने रखा है स्टॉक और लेकर और वो रॉकेट हो गया, ये आगे के लिए इन्वेस्टमेंट के पर्पस है, सिंपल सी बात है। फाइनेंशियल का पहला क्वार्टर ऐसा है जिसमें अब यहाँ पर जो है ना कुछ चीज़ें सुधरती हुई नजर आ रही, जैसे प्रॉफिटेबिलिटी बेसिस पर अर्निंग पर शेयर आपका इंक्रीज हुआ है, ये बहुत अच्छी बात है। तो पहला क्वार्टर है और अगर ऐसे ही अगर ग्रो करना स्टार्ट कर दिया तो फिर यहाँ पर जो है ना आपकी वैल्यूएशन वाइज ये कंपनी इंक्रीज होते हुए नजर आए और वैल्यूएशन तभी इंक्रीज होगी जब स्टॉक का भाव बढ़ेगा। तो सिंपल है। तो कहीं ना कहीं ये स्टॉक लगता है कि यार आगे के लिए ना अच्छा है और सबसे बड़ी बात कर्ज नहीं है, तो कर्ज का हमें कोई टेंशन नहीं है, तो वो यहाँ पर है। बाकी का यहाँ पर क्या चल रहा है चार्ट पर जरा ये समझते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है। आप देखेंगे 2023 से दो हज़ार, अ, 2023 में अगर आप देखोगे तो ऑलमोस्ट आप देखेंगे तो यहाँ पर एक बेस बनाया है, अच्छा खासा बेस तेरह रुपये पर, तेरह रुपये पर इसने अच्छा खासा बेस बनाया है और ये स्टॉक ना अब उस बेस से बाहर निकला है। सोलह रुपये चालीस पैसे एक इंपॉर्टेंट लेवल है जो कि बहुत ज़रूरी रहेगा, सोलह रुपये चालीस पैसे। लेकिन अभी जो बाईस रुपये का स्टॉक चल रहा है अभी हाल फिलहाल में इस जगह का कौन सा लेवल है जो कि इंपॉर्टेंट है, तो मुझे लगता है कि बीस रुपये पचासी पैसे, ट्वेंटी रुपीज़ एट्टी फाइव पैसे, ये इस वक्त का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल है। और अभी आप जो है वो आप तेईस रुपये की तरफ देख रहे हैं, तेईस रुपये पाँच पैसे अगर इसके अंदर निकल गया तो फिर यहाँ पर और तेज़ी कहीं ना कहीं इंक्रीज होती हुई नजर आएगी। तो इस पर ध्यान दीजिए, ये कहीं ना कहीं ट्रेडिंग के लिए नहीं, इन्वेस्टमेंट पर्पस ये कहीं ना कहीं ये स्टॉक बना हुआ है। और अगर बिजनेस आपको समझ में आ गया, इसके बारे में और एनालिसिस करिए और समझिए, ज़्यादा बेहतर। बिजनेस समझ लिया एक बार तो फिर कोई भी कंपनी आपको समझ में आने लगी, फिर आपके स्टॉक में कोई उतार चढ़ाव चाहे जितना आए आप उससे डरने वाले नहीं है। एक बार आपने बिजनेस समझ लिया, आप कहें कि हाँ भैया ग्रोइंग ग्रोइंग बिजनेस है, तो बस सिंपल सी बात है, हर गिरावट को आप एक अपॉर्चुनिटी की तरह देखने लगे। तो मेरे ख्याल से ये स्टॉक जो लोग ढूंढते हैं पचास रुपए से नीचे, ये स्टॉक उस कैटेगरी में है जिसके ऊपर कर्ज नहीं है, जो लगातार ग्रो कर रहे हैं फाइनेंशियल्स, तो वो आपके सामने infibeam आपके सामने लगता है। सो उम्मीद है आप इस बात को समझेंगे। आप क्या क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिएगा और वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।